नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का PRABODH CLASSES के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं दुलाई वाली कहानी, जिसके कहानीकार आपके कौन है, बंग महिला। और ये कहानी कब प्रकाशित हुई थी आपके 1907 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। तो आज इस कहानी के बारे में हम बिल्कुल डीप से पढ़ने वाले हैं। पहले हम कहानी का सारांश देखेंगे थोड़ा बहुत, फिर हम कहानी के जो है बिल्कुल कहाँ पूरी कहानी को डीप से पढ़ने वाले हैं। और उसके बाद जैसा कि मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है, सबसे पहले हम जो है कहानी का इस प्रकार सारांश देखने वाले हैं, ठीक है। फिर हम पढ़ेंगे कहानी को, बिल्कुल एकदम कहानी को डीप से पढ़ने वाले हैं। फिर हम पढ़ेंगे साथियों प्रमुख इसके जो है कथन कौन कौन से हैं, कि किस जो है लेखक ने क्या कथन दिया था कहानी के अंतर्गत, ठीक है। तो बिल्कुल मेरे साथ अंत तक बने रहना। एक बार अगर आपने इस कहानी को पढ़ लिया तो दोबारा आपको कहीं पढ़, जाके पढ़ने की इस कहानी को जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे पहले वाली जो है हमने साथियों क्लास के अंतर्गत हमने कहानी एक को पढ़ा था, जो कि आपके UGC NET के अंतर्गत जो है साथियों उसमें आपके UNIT -7 है हिंदी कहानियां, ठीक है। तो एक कहानी अपने पहले हो चुकी थी, आज की क्लास में हम दूसरी कहानी को पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब हम शुरुआत करते हैं अपनी क्लास का साथियों, और यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं कहानी नंबर दो कौन सी है आपके दुलाई वाली। कहानी कौन सी है, दुलाई वाली, ठीक है। लेकिन आपके कहानीकार कौन है, बंग महिला। और अगर हम बात करते हैं कब प्रकाशित हुई थी, तो 1907 ईस्वी में ये प्रकाशित हुई थी, ठीक है। दुलाई वाली कहानी का प्रकाशन जो है साथियों 1907 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका में हुआ था। कौन सी दुलाई वाली कहानी का प्रकाशन 1907 ईस्वी में कब हुआ था आपके, तो 1907 ईस्वी में। और किस पत्रिका में, तो सरस्वती पत्रिका में इसका प्रकाशन हुआ था। आपको एक प्रश्न तो यहीं से बन सकता है कि इसकी लेखिका कौन है, मिलान के रूप में आपको प्रश्न देख, जो है देखने को मिल सकता है। दूसरा प्रश्न आपको यहाँ बन सकता है कि कब प्रकाशित हुई थी। तीसरा प्रश्न आपका ये है कि ये कौन सी पत्रिका में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। इस प्रकार से आपको तीन प्रश्न मैंने बताए हैं कि आपको किस प्रकार से जो है याद रखना है। आगे हम बात करते हैं कि इनकी प्रमुख कहानियां कौन कौन सी हैं साथियों। आपकी जो दुलाई वाली है इसकी प्रमुख कहानियां कौन कौन सी हैं, तो कुंभ में छोटी बहू, जिसका प्रकाशन वर्ष क्या है 1906 ईस्वी। और अगर आगे हम बात करते हैं भाई बहन कहानी है 1908 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था। एक कहानी है दालिया, और इसका प्रकाशन वर्ष क्या है साथियों 1909 ईस्वी। और हृदय परीक्षा, इनकी प्रमुख कहानियां भी जो है और बहुत सारी है, ठीक है। ये आपको प्रमुख रूप से थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि बहुत बार जो है इनके जो आपके लेखिका या फिर आपके जो कहानीकार है उनसे संबंधित आपको जो उनके अन्य रचनाओं में से प्रश्न पूछा जा सकता है। आगे हम बात करते हैं जो आपके बंग महिला साथियों, थोड़ी बहुत इनकी चर्चा भी अपने को देखनी चाहिए, हो सकता है यहाँ से भी आपका प्रश्न बन सकता है, तो आपको ये भी ध्यान होना चाहिए, ठीक है। इनका जन्म कब हुआ था, अठारह सौ बयासी ईस्वी में। कब हुआ था, अठारह सौ बयासी ईस्वी में। निधन कब हुआ था, 1950 ईस्वी में। इनका पूरा नाम क्या है साथियों, राजेन्द्र बाला घोष। क्या है, राजेन्द्र बाला घोष इनका पूरा नाम है। और अगर आगे हम बात करते हैं आरंभिक दौर की महिला कथाकारों में ये जो है सबसे महत्वपूर्ण रही थी, कथाकार रही थी। इनकी पुस्तक कुसुम संग्रह का संपादन आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा किया गया था। कौन सी पुस्तक साथियों, इनकी जो पुस्तक है कुसुम संग्रह का संपादन किसने किया था? आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इसका संपादन किया था, ठीक है। आगे हम बात करते हैं प्रमुख प्रतिपाद्य, यानी कि इसके अंदर जो है कुछ कुछ जो है क्या क्या इसके अंदर दी गई है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं नवल किशोर द्वारा अपने मित्र वंशीधर से रेल में किए गए मजाक की सरस कहानी इसके अंतर्गत दी गई है। काशी बनारस के लोगों के जीवन पर प्रकाश डाला है। बनारसी शोक और बोली का समावेश है। विभिन्न परिस्थितियों में इस इंसान की दिनचर्या का चित्रण है। काशी से इलाहाबाद की यात्रा का विवरण है। दो मित्रों की हंसी मजाक एवं व्यवहार का चित्रण है। दोनों में गहरी मित्रता, दोनों एक जान दो कालिब है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं इसके मुख्य पात्र कौन कौन से रहे थे। साथ ही यहाँ पढ़ने से पहले हम थोड़ी एक बार बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके। सबसे पहले अगर यहाँ मैं बात करती हूँ आपके सामने साथियों की, सबसे पहले आपकी जो ये कहानी है दुलाई वाली, ठीक है। इसकी अगर हम बात करते हैं तो दुलाई वाली का अर्थ क्या होता है? रुई से बना आपके ओढ़ने का वस्त्र, यानी कि आप जो हम कह सकते हैं आपके रजाई है वो आपकी रुई से बना ओढ़ने का वस्त्र ही है, एक एक तरफ से देखा जाए तो, ठीक है। तो दुलाई वाली का अर्थ क्या है? रुई से बना ओढ़ने का वस्त्र। उसके बाद आपको आगे ध्यान होना चाहिए कि आपकी जो है कहानी का आरंभ कहाँ से होता है, तो दशाश्वमेध घाट से इसका जो है कहानी का आरंभ होता है। कहाँ से? दशाश्वमेध से कहानी का आरंभ होता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि इसके प्रमुख उद्देश्य क्या क्या रहे थे कहानी के। तो इसके उद्देश्य क्या रहे थे आपके, इसमें मनोरंजन रहा था, आपके हास्य व्यंग्य की सृष्टि करना, और अगर हम बात करते हैं अंग्रेजी पहनावे पर व्यंग्य करना, स्त्री दशा का चित्रण इसके अंतर्गत किया गया था, ठीक है। ये आपके इसके क्या है प्रमुख उद्देश्य रहे थे। उसके बाद आगे हम बात करते हैं कि इस कहानी में दुलाई वाली का रहस्य खुलता है कि साथियों दुलाई वाली कौन है, तो बड़ा आनंद आता है। जब ये रहस्य खुलता है कि इसमें दुलाई वाली कौन है, तो वहां पे बहुत मजा बड़ा जो है मजा आता है वहां पे कि दुलाई वाली आखिरकार में निकलती कौन है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं इसमें जो है साथियों वंशीधर और नवल किशोर दोनों जो है मित्र होते हैं और मुगल सराय से इलाहाबाद की यात्रा कर रहे होते हैं। कहाँ से? मुगल सराय से जो है इलाहाबाद की यात्रा कर रहे होते हैं दोनों। तभी इसमें एक स्त्री का पति बिछुड़ जाता है और उसके लास्ट में जो है साथियों मानसिक दशा का चित्रण और लास्ट में उसका भेद खुलता है कि ये कौन है। तब पता लगता है कि ये और कोई नहीं है, ये आपके कौन है, नवल किशोर ही हैं, जो चुपचाप यह सब देख रहे थे कि इसका इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो इसमें दुलाई वाली कौन निकलती है लास्ट में? नवल किशोर, जो कि आपके बंसीधर का मित्र था, वो आपके अंत में जो है दुलाई वाली निकलती है, ठीक है। इस प्रकार से आपको कहानी को थोड़ा ध्यान में रखना है। और अगर हम बात करते हैं तो साथियों जैसे आगे हम जहाँ कहानी को पढ़ेंगे तो वहाँ वहाँ हम कुछ कथन देखेंगे किस लेखक ने किसके प्रति क्या कथन कहा था, ठीक है। तो थोड़ा हम आगे यहाँ बात कर लेते हैं इसमें जो है पात्र कौन कौन से हैं। मुख्य पात्र इसमें वंशीधर हैं, जानकी के पति हैं, नवल किशोर के मित्र रहे थे और आपके नवल किशोर के लिए अगाध स्नेह रखते थे, ठीक है। एक पात्र इसमें नवल किशोर, आपको ध्यान रखना है कि नवल किशोर, वंशीधर और आपके जानकी, ठीक है। ये तो क्या है मुख्य पात्र हैं। नवल किशोर वंशीधर के घनिष्ठ मित्र हैं, विनोद प्रिय हैं, खूब हंसी मजाक करने वाले हैं। कलकत्ते से नई बहू को लेकर चले थे और वंशीधर को तार भेजा था कि उन्हें ट्रेन में मिले। तार यानी आपके यहाँ संदेश से संबंधित है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि कट्टर स्वदेशी थे, ठीक है, नवल किशोर। आगे हम बात करते हैं जानकी, एक पात्र इसमें कौन सा? जानकी, वंशीधर की पत्नी थी ये। उन्हें नवल किशोर का हंसी मजाक बिल्कुल भी पसंद नहीं था, हालांकि उनमें नवल किशोर के प्रति कोई दुराग्रह भी नहीं था, ठीक है। प्रारंभिक पारंपरिक भारतीय नारी थी और ससुराल में विदा होने पर जैसे संस्कार इसमें विद्या जो है विद्यमान थे, ठीक है। गौण पात्र इसमें कौन कौन से हैं? नवल किशोर की बहू है सीता, जो कि आपके जानकी देवी की बहन है, और एक कहारिन है, जानकी के मायके में नौकरानी है, ठीक है। ट्रेन ट्रेन में जो और कौन है आपके दो तीन महिला सह यात्री भी हैं, ठीक है। यहाँ तक थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। एक आपको ध्यान रखता है, यहाँ से भी आपका प्रश्न आ सकता है साथियों। पात्र में आपको ध्यान रखता है पात्र कौन कौन से हैं आपके, अगर यहाँ हम बात करते हैं तो वंशीधर हो गया, नवल किशोर हो गया, जानकी हो गई। गौण पात्र में आपके नवल किशोर की बहू हो गई, सीता हो गई और कहारिन हो गई, और आपके ट्रेन में दो तीन जो है और भी महिलाएं बैठी थी, ठीक है। आगे हम बात करते हैं यहाँ पे कहानी में आए स्थान कौन कौन से थे साथियों, तो दशाश्वमेध का घाट जाके यहाँ से कहानी का प्रारंभ होता है। कहाँ से? यहाँ से आपके दशाश्वमेध घाट से कहानी का प्रारंभ होता है, ठीक है। यह आपको ध्यान रखना है। आगे हम बात करते हैं, एक स्थान आता है इसमें गोदोलिया, जो कि आपके बनारस कल, जो है कलकत्ता में पड़ता है। एक मुगल सराय जो है, एक है इलाहाबाद प्रयाग यानी प्रयागराज, ठीक है। यहाँ यहाँ से आपके जो है इसमें प्रमुख स्थान आते हैं। आगे हम बात करते हैं हिंदी कहानी के अंदर अंतर्गत इसकी कुछ विशेष तथ्य क्या क्या रहने वाले हैं। तो दुलाई वाली अर्थात एक प्रकार का चादर, ठीक है, मैंने कहा था रजाई मान लो आपकी रुई से बनी हुई, चुनरी जिसे घूंघट के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, या फिर आपके यथार्थ चित्रण, पात्रानुकूल भाषा और स्थानीयता के रंगों से भरी यह कहानी आज भी जीवंत है, ठीक है। बनारसी बोली के संवाद ट्रेन में औरतों के कदम कहानी की मिठास बढ़ा देते हैं। अब हम बात करते हैं दुलाई वाली कहानी, जो कि बिल्कुल आपको एकदम सीरियस और सटीक रूप से पढ़ना है। सबसे पहले हम बात करते हैं काशी जी के दशाश्वमेध घाट पर स्नान करने करके एक मनुष्य की बड़ी व्यग्रता के साथ गोदोलिया की तरफ आ रहा था। यानी कि आपके कहानी का आरंभ कहाँ से होता है साथियों? दशाश्वमेध घाट से होता है। कहाँ से? यहाँ से आपका प्रश्न बन सकता है, तो आपको ये जो है लाइन ध्यान रखनी है। अब बिल्कुल जो है मैं रेगुलर आपको कहानी पढ़ के सुना देती हूँ, वो जहाँ महत्वपूर्ण पॉइंट होगा वहाँ मैं आपको बता दूंगी। बाकी फिर अंत में हम बात करेंगे इसके महत्वपूर्ण कथन कौन कौन से रहने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं काशी जी के वे दशाश्वमेध घाट पर स्नान करके एक मनुष्य की बड़ी व्याग्रता के साथ गोदोलिया की तरफ आ रहा था। एक हाथ में एक मेली सी तौलिया में लपेटी हुई भीगी धोती और दूसरे में सुरती की गोलियां की कई डिबिया और सुंगनी की एक पुड़िया थी। उस समय दिन के ग्यारह बजे थे। उस समय दिन के कितने बज रहे थे साथियों? ग्यारह बज रहे थे। आपको ध्यान रखना कितने बज रहे थे यहाँ पे, उस समय दिन के ग्यारह बजे थे, ठीक है। पेन कलर चेंज कर लेते, रेड कर लेते तो थोड़ा आपको सही से दिखे, है ना।
आगे हम बात करते हैं, गोदोलिया की बाईं तरफ जो गली है उसके भीतर एक और गली में थोड़ी दूर पर एक टूटे से पुराने मकान में वह जा घुसा। मकान के पहले खंड में बहुत अंधेरा था, पर ऊपर की जगह मनुष्य के वास उपयोगी थी। नवागत मनुष्य दड़दड़ाता हुआ ऊपर चढ़ गया। वहां एक कोठारी, कोठरी में उसने हाथ की चीजें रख दी और सीता सीता कहकर पुकारने लगा। क्या कहकर पुकारने लगा? सीता सीता कहकर उसने पुकारने लगा। ठीक है, आगे हम बात करते हैं, क्या कहती हैं, क्या कहती हुई एक दस बरस की बालिका आ खड़ी हुई। तब उस पुरुष ने कहा, सीता जरा अपनी बहन को बुला ला। अच्छा कहकर सीता गई और कुछ देर में एक नवीना स्त्री आकर उपस्थित हुई। उसे देखते ही पुरुष ने कहा, लो हम लोगों को तो आज ही जाना होगा। ठीक है, इसके बाद आगे हम बात करते हैं। इस बात को सुनकर स्त्री कुछ आश्चर्य, आश्चर्ययुक्त होकर और झुंझलाकर बोली, आज ही जाना होगा, यह क्यों भला आज कैसे जाना स-, हो सकेगा? ऐसा ही था तो सवेरे भैया से कह देते, तुम तो जानते ही हो कि मुँह से कह दिया, बस छुट्टी हुई। लड़की भी कभी विदा की होती तो मालूम पड़ता, आज तो किसी सूरत जाना नहीं हो सकता। ठीक है, इसके बाद आगे हम बात करते हैं, तुम आज कहती हो हमें तो अभी जाना है, बात यह है कि आज ही नवल किशोर कलकत्ते से आ रहे हैं, आगरे से अपनी नई बहू को भी साथ ला रहे हैं। कौन? आपके नवल किशोर, जो कि आपके एक पात्र हैं। ठीक है, कहाँ से आ रहे हैं? कलकत्ते से आ रहे हैं और आपके आगरा से अपनी नई बहू को साथ भी ला रहे हैं। ये इन्होंने मजाक किया था उसके साथ, है ना। ठीक है, सो उन्होंने हमें आज ही जाने के लिए इसरार किया है। हम सब लोग मुसल, मुगल सराय के साथ ही इलाहाबाद चलेंगे। उनका तार मुझे घर से निकलते ही मिला। तार यानी उनका संदेशा जो है मुझे घर से निकलते ही मिला था, है ना। इसी से मैं जट नहा धोकर आया। ठीक है, इसीलिए मैं झट नहा धोकर आया। बस अब करना ही क्या, कपड़ा वपड़ा जो कुछ हो बांध बंधू कर बूंद कर घंटे भर में खा पीकर चली चलो, है ना। जब हम तुम्हें विदा कर, कराने आए ही हैं तब कल के बदले आज ही सही, है ना। हाँ यह बात है, नवल जो चाहे करावे, क्या एक ही गाड़ी में न जाने से दोस्ती बट्टा लग जाएगा। अब तो किसी तरह रुकोगे नहीं, जरूर ही सा, उनके साथ जाओगे, पर मेरे तो नाको दम आ जाएगी। क्यों, किस बात से? उनकी हंसी से, और किससे? हंसी हंसी ठट्टा भी राह में लगती है। ठीक है, उनकी मुझे उनकी मुझे हंसी मुझे नहीं पाती। एक रोज मैं चौक बेटी पूड़िया काट रही थी कि इतने में न जाने कहाँ से आकर नवल किशोर चिल्लाने लगे, ए बुआ ए बुआ देखो तुम्हारी बहू पूड़िया खा रही है। मैं तो सारे शर्म के मारे मर गई। भाभी जी ने बात उड़ा दी उड़ा दी सही। वे बोली, खाने पहनने के लिए तो आई ही है, पर मुझे उनकी हंसी बहुत बुरी लगी थी। ठीक है, बस इसी से तुम उनके साथ नहीं जाना चाहती। अच्छा चलो, मैं नवल से कह दूंगा कि ये बेचारी कहीं भी रोटी रोटी तक तो खाती ही नहीं, पूड़ी क्यों खाने लगी, है ना।
इतना कहकर बंसीधर कोठारी से बाहर चले आए और बोले, मैं तुम्हारे भैया के पास जाता हूँ, तुम रो रुलाकर तैयार हो जाना। इतना सुनते ही जानकी देवी की आंखें भर आई और आषाढ़ सावन की ऐसी जड़ी लग गई थी। कब की बात है? आषाढ़ और सावन के महीने की बात है, आपको ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। बंसीधर इलाहाबाद के रहने वाले हैं, बनारस में ससुराल है, स्त्री को विदा कराने आए, जो है कराने आए हैं ससुराल से। ससुराल में एक साले, साली और सास के सिवा और कोई नहीं है। कौन? एक तो साला है, एक साली है और एक आपके सास है, ठीक है। इनके अलावा वहां पे और कोई नहीं है। नवल किशोर इनके दूर के नाते में ममेरे भाई हैं, पर दोनों में मित्रता जो है ख्याल अधिक है, दोनों में गहरी मित्रता है, दोनों एक जान दो का, कालिब हैं। किस किस में? आपके नवल किशोर में, ठीक है, और ममेरे भाई में, दोनों में जो क्या है साथियों बिल्कुल जो है मित्रता बहुत गहरी है, एक जान के दो कालिब है, ठीक है। आपको ये लाइन भी ध्यान रखनी है। उसी दिन बंसीधर का जाना स्थिर हो गया। सीता बहन के संग जाने के लिए रोने लगी। माँ रोती धोती लड़की की विदा की सामग्री इकट्ठी करने लगी। जानकी देवी भी रोती ही रोती तैयार होने लगी। कोई चीज भूलने पर धीमी आवाज से माँ को याद भी दिलाती गई। एक बजने पर स्टेशन जाने का समय आया। कितने बजे? एक बजने पर जो है उनके स्टेशन, स्टेशन पर जाने का समय आ गया था। अब गाड़ी का, गाड़ी या इक्का लाने कौन जाए, है ना। ससुराल वालों की अवस्था अब आगे की सही नहीं। दो चार नौकर चाकर हर समय बने रहे। सीता के बाप ने न रहने से काम बिगाड़, बिगड़ गया है। पैसे वाले के यहाँ नौकर चाकरों के सिवा और भी दो चार खुशामदी घेरे रहते हैं। छूचे को कौन पूछे एक कहार, कहारिन, ठीक है। है सो भी इस समय कहीं गई है। साले राम की तबीयत अच्छी नहीं है, वे हर घड़ी बिछोने से बात करते हैं। तिस पर भी आप आ, कहने लगे, मैं हाँ धीरे धीरे जाकर कोई सवारी ले आता हूँ, नज़दीक ही तो है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं। बंसीधर बोले नहीं, कौन बोल रहे हैं यहाँ पे? बंसीधर है। नहीं नहीं तुम क्यों तकलीफ करोगे, मैं जाता हूँ। जाते जाते बंसीधर विचारने लगे कि इक्के इक्के की सवारी तो भले घर की स्त्रियों के बैठने लायक नहीं होती, क्योंकि एक तो इतने ऊंचे पर चढ़ना पड़ता है, दूसरे पराये पुरुष के संग साथ बैठना पड़ता है, ठीक है। मैं एक पाल की गाड़ी ही कर लूं, उसमें सब तरह का आराम रहता है। जब पर जब गाड़ी वाले ने डेढ़ रुपये किराया मांगा, तब बंसीधर ने कहा, कितने रुपए किराया मांगा था साथियों यहाँ पे? डेढ़ रुपए किराया मांगा था, ये भी आपको ध्यान रखना, ठीक है। तब बंसीधर ने क्या कहा था, चलो इक्का ही सही, पहुंचने से काम कुछ नवल किशोर तो यहाँ से साथ ही नहीं इलाहाबाद में देखा जाएगा, ठीक है। तो ये किसने कहा था? आपके बंसीधर ने कहा था। ये आपको कथन ध्यान रखना है। और कितने रुपया? डेढ़ रुपया। बंसीधर इक्का ले आए और जो कुछ असबाब था इक्के पर रखकर आप भी बैठ गए। जानकी देवी बड़ी विकलता से रोती हुई इक्के पर जा बैठी। पर इस अस्थिर संसार में स्थिरता कहाँ, यहाँ कुछ भी स्थिर नहीं। इक्का जैसे जैसे आगे बढ़ता गया वैसे जानकी की रुलाई भी कम होती गई, ठीक है।
सिकरोल के स्टेशन के पास पहुंचते पहुंचते जानकी अपनी आंखें अच्छी तरह पहुंच चुकी थी। ठीक है, कितनी देर तक रोया जाता है? आधा एक घंटा, इससे ज्यादा नहीं रोया जाता है, है ना। दोनों चुपचाप चले जा रहे थे कि अचानक बंसीधर की नजर अपनी धो, धोती पर पड़ी और अरे एक बात तो हम भूल ही गए कहकर पस, पछता से उठे। इक्के वाले के कान बचाकर जानकी ने पूछा, क्या हुआ, क्या कोई जरूरी चीज भूल गए, भूल आए क्या, है ना। नहीं, एक देसी धोती पहनकर आना था सो भूल कर विलायती ही पहन आए। नवल कट्टर स्वदेशी हुए हैं न वे बंगालियों से भी बढ़ गए हैं। देखेंगे तो दो चार सुनाई बिना न रहेंगे। और बात भी ठीक है, नाहक विलायती चीजें मोल लेकर क्यों रुपए की बर्बादी की जाए, देसी लेने में भी दाम लगेगा, सही पर रहेगा तो देश में ही है। ठीक है। जानकी जरा भौहें टेढ़ी करेगी, बोली, ऊह धोती तो धोती पहनने से क्या काम, यह क्या बुरी है। सही बात है, धोती तो धोती होती है, पहनने से क्या ये कौन सी बुरी बात है क्या, है ना। इतने में स्टेशन के कुलियों ने आ घेरा, बंसीधर एक कुली करके चले। इतने में इक्के वाले ने कहा, इधर से टिकट ले, ले, ले जाइए, पुल के उस पार तो ड्योढ़ दर, दर्जे का टिकट मिलता है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं। बंसीधर फिर कर बोले, बंसीधर ने क्या कहा था यहाँ पे, अगर मैं ड्योढ़े दर्जे का ही टिकट लूँ तो इक्के वाले चुप हो रहा। ठीक है, इतने में इक्के वाला जो है चुप हो रहा था। इक्के की सवारी देखकर इसने ऐसा कहा। यह कहते हुए बंसीधर आगे बढ़ गए। यथा समय रेल पर बैठकर बंसीधर राजा घाट पार करके मुगल सराय पहुंच गए थे। अंत में कहाँ पहुंच गए थे वो? मुगल सराय पहुंच गए थे। वहां पुल लांद कर दूसरे प्लेटफॉर्म पर जा रहे थे, यानी पुल जो है वहां पे पुल उसको जो है पार करके दूसरे प्लेटफॉर्म पर जा रहे थे। आप नवल से मिलने की खुशी में प्लेटफॉर्म के इस छोर से उस छोर तक टहलते रहे। देखते देखते गाड़ी का धुआं दिखलाई पड़ा। मुसाफिर अपनी अपनी गठरी संभालने लगे। रेल देवी भी अपनी चाल धीमी करती हुई गंभीरता से आ खड़ी। बंसीधर एक बार चलती गाड़ी में ही शुरू से आखिर तक देख गए, पर नवल का पता नहीं। बंसीधर फिर सब गाड़ियों को दोहरा गए, तेरा गए, भीतर घुस घुस कर एक एक डिब्बे को देखा, किंतु नवल जो है कभी जो है कहीं पे भी नहीं मिला था। यानी कि वहां पे जैसे ही स्टेशन बंसीधर पहुंचा था तो उसने वो नवल किशोर को ढूंढने लग गया था, लेकिन नवल किशोर जो है उनको कहीं पे भी नहीं मिला था, इसलिए वो ढूंढ ढूंढ के उसको परेशान हो गए थे। ठीक है, आगे हम बात करते हैं। अंत को आप खिलजा उठे, खिचला उठे और सोचने लगे कि मुझे तो वैसी चिट्ठी लिखी और आप ना आया, मुझे अच्छा उल्लू बनाया। ये कौन सोच रहे थे? बंसीधर सोच रहे थे कि मुझे तो ऐसी चिट्ठी लिखी थी कि मैं आ रहा हूँ ना, और ठीक है आप नहीं तो आए और मुझे उल्लू बना रहे हैं। ये कौन सोच रहे हैं? आपके बंसीधर ऐसा सोच रहे थे, है ना।
भेंट होने पर समझ लूंगा। सबसे अधिक सोच तो इस बात का था कि जानकी सुनेगी तो ताने पर ताना मारेगी, पर अब सोचने का समय नहीं। रेल की बाट ठहरी, बंसीधर झट गए और जानकी को लाचर लाकर जनानी घाटी में बिठाया। वह पूछने लगी, नवल की बहू कहाँ है? वो पूछने लगी क्या कि नवल की बहू कहाँ है? तो वह नहीं आए, कोई अटकाव हो गया कहकर आप बगल वाले कमरे में जो आप बैठे। टिकट तो ड्योढ़ का था, पर ड्योढ़े दर्जे दर्जे का कमरा कलकत्ते में आने वाले मुसाफिरों से भरा था, ठीक है, इसलिए तीसरे दर, दर्जे में बैठना पड़ा। जिस गाड़ी में बंसीधर बैठे थे उस उसके सब कमरों में मिलाकर मिलाकर कल दस बारह की ही स्त्रियां पुरुष थे। समय पर गाड़ी छूटी। नवल की बातें और न जाने क्या अगड़ बगड़ सोचते गाड़ी का स्टेशन पार करके मिर्जापुर पहुंची थी, ठीक है। आगे हम बात करते हैं मिर्जापुर में पेट राम की शिकायत शुरू हुई। उसने सुझाया कि इलाहाबाद पहुंचने में अभी देरी है। चलने के झंझट में अच्छी तरह उसकी पूजा किए बिना ही बंसीधर ने बनारस छोड़ा था, इसीलिए आप झट प्लेटफॉर्म पर उतरे और पानी के बम्बे से हाथ मुंह धोकर एक खोचे वाले से थोड़ी सी ताजी पुड़िया और मिठाई लेकर निराले में बैठ आपने उन्हें ठिकाने पहुंचाया। पीछे से जानकी की सुध आई, सोचा कि पहले पूछ ले तब कुछ मोल लेंगे। स्त्रियां, क्योंकि स्त्रियां नटखट होती है ना, तो ये तो सबको पता है कि जो है एक चीज के भाव दस बार पूछती हैं, लेकिन फिर आती वापस क्या उसी भाव में लेकर उनको आना ही पड़ता है, ठीक है। बहुत सारे तो चालाक भी होती है कि जहाँ पचास बताते हैं वहाँ वो बीस तक तो ले ही आ जाती है, बीस रुपये में लेके आ जाती है, हाँ ठीक है बीस रुपये तक का सामान ही है, है ना। आगे हम बात करते हैं, पीछे से जानकी की सुध आई, सोचा कि पहले पूछ ले तब कोई मोल आ, कुछ मोल लेंगे, क्योंकि स्त्री नटखट होती, वे रेल पर खाना पसंद नहीं करती। पूछने पर वही बात हुई। तब बंसीधर लौटकर अपने कमरे में आ बैठे। यदि वे चाहते तो इस समय हमें डोडे में बैठ जाते, क्योंकि अब भीड़ कम हो गई थी, पर उन्होंने कहा था कहा कि थोड़ी देर के लिए कौन बखेड़ा खड़ा करे, है ना। बंसीधर अपने कमरे में बैठे तो दो दो एक मुसाफिर अधिक देख पड़े। आगे वालों में से एक भीतर भी गया था। जो लोग थे सब तीसरे दर्जे में योग्य योग्य जान पड़ते थे। अधिक समय सभ्य कोई बंसीधर ही थे। उनके कमरे में पास कमरे के पास वाले कमरे में एक भले घर की स्त्री बैठी थी। वह बेचारी सिर से पैर तक ओढ़े सिर झुकाए एक लंबा हा, एक हाथ लंबा घूंघट काढ़े कपड़े की गठरी सी कपड़े की गठरी सी बनी बैठी थी, है ना। बिल्कुल ऐसे वो इस प्रकार से बैठी थी, बिल्कुल एक जो है इतना लंबा घूंघट था और इस प्रकार से जो वो एकदम नीचे झुक के बैठी थी, है ना। फिर उसके बाद अगर आगे हम बात करते हैं, बंसीधर ने सोचा इसके संग वाले भद्र पुरुष के आने पर उनके साथ बातचीत करके समय बिताएंगे। एक दो करके तीसरी घंटी बजी, तब वह स्त्री कुछ अच, अचक अच अकचकाकर थोड़ा सा मुंह खोल जंगले के बाहर देखने लगी। जो ही गाड़ी छूटी वह मानो कांप सी उठी। रेल का देना लेना तो हो ही गया था, अब उसको किसी की क्या परवाह। वह अपनी स्वाभाविक गति से चलने लगी। प्लेटफॉर्म पर भीड़ थी न कि न थी, केवल दो चार आदमी रेल के अंतिम विदाई तक खड़े थे। जब स्टेशन दिखलाई दिया तब वह बेचारी बाहर ही देखती रही, फिर अस्पष्ट स्वर से रोने लगी थी। आगे हम बात करते हैं, उस कमरे में तीन चार प्रौढ़ा ग्रामीण स्त्रियां भी थी। एक जो उसके पास ही थी कहने लगी, अरे इनकर मनई तो नहीं आई आइलेन हो देखो रोवल कर, करथईन ना करथईन कि अरे ये इनको मनाए कोई तो कोई मनाए, ये कितनी रो रही है ना। दूसरी ओर अरे दूसरी गाड़ी में बैठा हुई है। पहली पहली दूर बोरई ई जनानी गाड़ी थेड़े हैं। दूसरी तऊ तो बोलू तो कहूँ कहकर दूसरी भद्र महिला से पूछने लगी, कौन गांव उतरबू बेटा? वो बोली, मिर्जापुरा चढ़ी अहूँ न। इससे जवाब में उसको उसने जो कहा वो सो वह सुनना सुन सकी, है ना। तो बोली कि कौन से गांव में उतरेगी बेटा? तो बोली मिर्जापुर में उतरूंगी। तब पहली बोली, हट हम पूछेला न, न हम कहाँ कहाँ उतरबू हो आए इलाहाबाद। दूसरी बोली, इलाहाबाद कौन गांव हो गोइया? पहली बोली, अरे नहीं जनलू प्रयाग जी, हम प्रयाग यानी आपके यहाँ प्रयाग, ठीक है, प्रयाग है यहाँ पे जी, जहाँ मनई मकर नाला नहाए जाला। दूसरी बोली, भला प्रयाग जी काहे ना जनित ले कहे के नहीं तोहर पंच में पंच के धर्म से चार दाई नहाए चुकी हुई, ऐसो हो सोमवारी अरु गहन दका दका लाग रहा तउन तोहरे काशी की नहाए गई रहो, है ना। इसके बाद सर लैंग्वेज ऐसी कि मुझे खुद को समझ में नहीं आ रही है ना। पहली आवे जाए के तो सब उठ औते जाता बटले बाटेन फुन यह साहित्य सो बेचारे विपत में न पड़त बाटीली है। हम पंचा हई राजघाट टिकस कौली मोंगल के सराय उतरी उतर लिए हो द पुनः चढ़ लिया, ठीक है, यानी दोबारा चढ़ लिया था। फिर उसके बाद आपके दूसरी स्त्री बोलती है कि ऐसे एक दाई हम आवत रहे, एक मिली औरो मोरे संगे रही, एक तो उनके संग रही थी दकोने टिसनी टिसनिया पर उकर माल मलविका उतरे से कि जुतर जुरते इहे गड़िया खुली। अब भैया उगरा फाड़ फाड़ नरियाए, ए साहब गड़िया खड़ी कर, ए साहब गड़िया तनी खड़ी कर, भला गड़िया दही नाती कहे के खड़ी होई। फिर पहली जो है स्त्री वो बोली थी, ऊ मेरुआ बड़ी उजबक रहल, भला केहू के चिल्लाए रे से रेलियो कहूँ खड़ी होला। इसकी एक बात पर इसकी एक बात पर कुल कमरे वाले हंस पड़े। जब जितने पुरुष स्त्रियां थी एक से अनोखी बातें कहकर अपने अपने तजुर्बे बयान करने लगी। बीच बीच में उस अकेली अबला की स्थिति पर भी दुख प्रकट करती जाती थी। तीसरी स्त्री बोली, टिकसिया पहले बाई का नाई हे सहेबवा सुनी तो कलकत्ते ताई ले मुसलिया ले, अरे इहो तो नहीं कि दूर से आवत रहले न फरागत के बदे उतर लेना। चौथी बोली, हम तो इनके संगे के आदमी के देखबो नहीं किहो गोइया। फिर तीसरी औरत बोली थी, हम देखे रही लो मजे के टोपी दिहले रहलेन को, है ना। इस तरह उनकी बेसिर पैर की बातें सुनते सुनते बंसीधर जो है ऊब उठे। तब वे उन स्त्रियों से कह, कहने लगे, तुम तो नाहक उन्हें और भी डरा रही हो, जरूर इलाहाबाद तार गया होगा और दूसरी गाड़ी से भी वे वहां पहुंच जाएंगे। मैं भी इलाहाबाद ही जा रहा हूँ, मेरे संग भी स्त्रियां हैं जो ऐसा ही तो है, है दूसरी गाड़ी के आने तक मैं स्टेशन पर ठहरा रहूंगा। तुम लोगों से मैं यदि कोई प्रयास प्रयाग उतरे तो थोड़ी देर के लिए स्टेशन पर ठहर जाना। इनका इनको अकेला छोड़ देना उचित नहीं है। यदि पता मालूम हो जाएगा तो मैं इन्हें इनके ठहरने के स्थान पर भी पहुंचा दूंगा। ये कौन कहते हैं? आपके बंसीधर कहते हैं। <coughs> आगे हम बात करते हैं, बंसीधर की इन बातों से उन स्त्रियों की वाकधारा दूसरी ओर बह चली। हाँ, यह बात तो आप भली कही नाई भैया, हम पंचे काइये के सोए कुछ कही। अरे एक के एक करत न बाई तो दुनिया चलत कैसे बाई, इत्यादि ज्ञान गाथा होने लगी। कोई तो को, कोई कोई तो उस बेचारी को सहारा मिलते देख खुश हुए और कोई कोई नाराज भी हुए। क्यों सो मैं नहीं बतला सकती। उस गाड़ी में जितने मनुष्य थे सभी ने इस विषय में कुछ न कुछ कह डाला था। पिछले कमरे में केवल एक स्त्री जो फरासी फरासीसी छीट की दुलाई ओढ़ने अकेली बैठी थी, नहीं कुछ कुछ नहीं बोली। कभी कभी घूंघट के भीतर से एक आंख निकालकर बंसीधर की ओर वह ताक देती थी और सामना हो जाने पर फिर मुंह फेर लेती थी। बंसीधर सोचने लगे कि ये क्या बात है, देखने में तो भले ही घर की मालूम होती है पर आचरण इसका अच्छा नहीं है। ठीक है, गाड़ी इलाहाबाद के पास पहुंचने पहुंचने को हुई। बंसीधर उस स्त्री को धीरज दिलाकर आकाश पाताल सोचने लगे, यदि तार में कोई खबर ना आई होगी तो दूसरी गाड़ी तक स्टेशन पर ही ठहरना पड़ेगा, और जो उससे भी कोई ना आया तो क्या करूंगा। जो हो, गाड़ी नैनी से छूट गई। अब साथ की उन अशिक्षिता स्त्रियों ने फिर मुंह फिर मुंह खोला, क्या भैया जो कहूँ बिना टिकस के आवत हो तो ओकर का सजाए होला। अरे ओका ई नहीं चाहत रहा कि मेहरारू के तो बैठा दिहे लेन और अपुआ तउन टिकस ले के चल दिहे लेन। किसी किसी आदमी ने तो यहाँ तक दौड़ मारी कि रात को बंसीधर इसके जेवर छीन कर रफू चक्कर हो जाएंगे। उस गाड़ी में एक लाठी वाला भी था, उसने खुल्लम खुल्ला कहा, का बाबूजी कुछ हमरो साजा।
आगे हम बात करते हैं, बस कहानी का अंत आ गया आपके यहाँ पे, ठीक है। इसकी बात पर बंसीधर क्रोध से लाल हो गए। उन्होंने इसे खूब धमकाया। उस समय तो वह चुप हो गया, पर यदि इलाहाबाद उतरता तो बंसीधर से बदला लिए बिना न रहता। बंसीधर इलाहाबाद से इलाहाबाद में उतरे। एक बुढ़िया को भी वहीं उतरना था। उससे उन्होंने कहा कि उन उनको भी अपने संग उतार लो। फिर बुढ़िया को उस स्त्री के पास बिठाकर आप जानकी से जानकी को उतारने लगे उतारने गए। जानकी से सब हाल कहने पर वह बोली, अरे जाने भी दो, किस बखेड़े में पड़े हो। पर बंसीधर ने न माना। जानकी को और उस भद्र महिला को एक ठिकाने बिठाकर आप स्टेशन मास्टर के पास गए। बंसीधर के जाते ही वह बुढ़िया, जिसे उन्हें उन्होंने रखवाली के लिए रख छोड़ा था, किसी बहाने से भाग गई। अब तो अब तो बंसीधर बड़े असमंजस में पड़े, टिकट के लिए बखेड़ा होगा, क्योंकि वह स्त्री बेटिकट है, यानी कि उसके पास टिकट नहीं था, है ना। लौट कर आए तो किसी को न पाया। अरे ये सब कहाँ गई, यह कहकर चारों तरफ देखने लगे, कहीं पता नहीं। इस पर बंसीधर घबराए, आज कैसी बुरी साजत में घर से निकलने के लिए एक के बाद एक दूसरी आफत में फंसते चले आ रहे हैं। इतने में अपने सामने उस दुलाई वाली को आते देखा, तू ही उन स्त्रियों को कहाँ कहीं ले गई। इतना कहकर कहना था कि दुलाई से मुंह खोलकर नवल किशोर खिलखिला उठे। यानी कि आपके सामने यहाँ आपको पता है कि जो नवल किशोर था वो आपके जो है उसी प्रकार से उसी वेश में आया था, और फिर वो बंसीधर के सामने आकर जो है अपना पर्दा उठाकर वो हंसने लगा था, ठीक है। और जो इतनी देर से वो स्त्री बैठी थी घूंघट इतना पर्दा डाल के, वो कौन था? आपके नवल किशोर ही था। अरे यह क्या सब तुम्हारी करतूत है, अब मैं समझ गया कैसा गजब तुमने मैं किया। ऐसी हंसी मुझे नहीं अच्छी लगती, मालूम होता कि तुम्हारी ही बहुत ही अच्छा, तो वो कहीं गई कहाँ। वे लोग तो पालकी गाड़ी में बैठी हैं, तुम भी चलो। नहीं मैं सब आ, सब हाल सुन लूंगा तब चलूंगा। हाँ यह तो कहे तुम मिर्जापुर से कहाँ से आ निकले? मिर्जापुर नहीं तो कलकत्ते से, बल्कि मुगलसराय से तुम्हारे साथ चला आ रहा हूँ। तुम जब मुगलसराय में मेरे लिए चक्कर लगाते थे तब मैं ड्योढ़े दर्जे में ऊपर वाले बेंच पर लेटे तुम्हारा तमाशा देख रहा था। फिर मिर्जापुर में जब तुम पेट के धंधे में लगे थे मैं तुम्हारे पास से निकल गया, पर तुमने न देखा। मैं तुम्हारी गाड़ी में बैठा जा, जा गाड़ी में जा बैठा, सोचा कि तुम्हारे आने पर प्रकट होऊंगा। फिर थोड़ा और देख ले, करते करते यहाँ तक नौबत पहुंची। अच्छा अब चलो, जो हुआ उसे माफ करो। यह सुन बंसीधर प्रसन्न हो गए। दोनों मित्रों में बड़े प्रेम से बातचीत होने लगी। बंसीधर बोले, मेरे ऊपर जो कुछ बीती सो बीती, पर बेचारी जो तुम्हारे से गुणवान से संग पहली ही बार रेल से आ रही थी, बहुत तंग हुई, उसे तो तुमने नाहक रुलाया, बहुत ही डर गई थी। नहीं जी, डर किस बात का था, हम तुम दोनों गाड़ी में न थे, है ना। हाँ, पर यदि मैं स्टेशन मास्टर से इत्तला कर देता तो बखेड़ा खड़ा खड़ा हो जाता ना। अरे तो क्या मैं मर मर थोड़ी ही गया था, चार हाथ की धुलाई की बिसात ही कितनी। इसी तरह बातचीत करते हुए दोनों गाड़ी के पास आए। देखा तो दोनों मित्रों मित्र बंधुओं में हंसी खूब हो रही थी। जानकी कह रही थी, अरे तुम क्या जानो इन लोगों की हंसी ऐसी होती है, हंसी में किसी के प्राण निकल जाए तो भी इन्हें दया न आवे। ये बिल्कुल मोस्ट आपको पहले पूछा गया था ना। तो खैर दोनों मित्र अपनी अपनी घरवाली के को लेकर राजी खुशी घर पहुंचे और मुझे भी उनकी यह राम कहानी लिखने में छुट्टी मिली थी, है ना। आगे हम बात करते हैं इस कहानी में कुछ जो प्रमुख आपके सामने कथन आए थे वो कौन कौन से थे, आपको याद रखना हो सकता है आपको एग्जाम में यहाँ से प्रश्न देखने को मिल सकता है। अरे इनकर मनई तो नहीं आइलेन हो देख रोवल करता ही प्रयाग जी जहां मनई मकर नहाए जाला। आपको डायरेक्ट प्रश्न से मिलेगा ये किस कहानी से संबंधित कथन है, तो आपको बताना है दुलाई वाली कहानी से संबंधित कथन है, ठीक है। नाहक बिलायती चीजें मोल लेकर क्यों रुपए की बर्बादी की जाए, देसी लेने में भी दाम लगेगा, सही है, सही पर रहेगा तो देसी ही में, है ना। खैर दोनों मित्र अपने अपने घर वालों को लेकर राजी खुशी घर पहुंचे और मुझे भी उनकी यह राम कहानी सुनने से छुट्टी मिली। पहली उ मेहरुआ बड़ी उचबक रहला, भला केहू के चिल्लाए रे रेलुओ खऊं खड़ी होला। एक कथन है, उस गाड़ी में एक लाठी वाला भी था, उसने खुल्लम खुल्ला कहा का बाबूजी कुछ हमरो साजा। वह बुढ़िया जिसे उन्होंने रखवाली के लिए रख छोड़ा था किसी बहाने से भाग गई। एक कथन है, तू ही उन स्त्रियों को कहाँ ले गई, इतना कहना था कि दुलाई से मुंह खोलकर नवल किशोर खिलखिला उठे, दुलाई की बिसाती कितनी। एक कथन ये था, अरे तुम क्या जानो इन लोगों की हंसी ऐसी होती है, हंसी में किसी के प्राण निकल जाए तो भी इन्हें दया न आवे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये इसके प्रमुख क्या है साथियों, ये इसके प्रमुख जो है आपके उदाहरण है, यानी इनके जो है प्रमुख आपके सामने कथन है, है ना। यहाँ तक आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। कहानी हमने बिल्कुल एकदम डीप से पढ़ा है, आपके जहां जहां से प्रश्न बन सकते हैं वहां तक मैंने बता दिया। आपको उदाहरण ध्यान रखना है और कहानी कहाँ से प्रकाशित हुई थी, प्रकाशन वर्ष ध्यान रखना है, कहानीकार ध्यान रखना है, और आपके बंग महिला है उसकी प्रमुख कहानियां कौन कौन सी वो आपको ध्यान रखना है, और आपके बीच में कुछ कुछ फैक्ट आए जो आपको वो ध्यान रखने हैं, ठीक है। पुराने प्रश्न देखने की जिम्मेदारी आपकी होगी, वो जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी। आपको देखना है कि प्रश्न पहले कहाँ से पूछे गए थे, वो आपको इसके अंदर मिलान करना कि इस कहानी में से अपने को जो है वो प्रश्न मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं। तो ठीक है, आज के लिए यही, धन्यवाद।